दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको कंट्रोल के साथ में यह सभी सॉटकट की बताने वाला हूँ एक्सल पर अगर आप एक्सल सीख रहे हैं या फिर एक्सल पर आप वर्क करते हैं तो यह सभी सॉटकट की आपके लिए बहुत ज़्यदा यूसुल हो सकती है दोस्तो यह सभी सॉटकट की जानने के लिए आप वीडियो में विलाश्य तक बने रही है आई होप आपके लिए यह वीडियो बहुत ज़्यदा यूसुल होगी तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तो एक्सल पर वर्क करते हुए हमें कभी भी अपने इस रीबन को यहां से हाइड करना है तो उसके लिए सिंपल हम कंट्रोल के साथ में F1 बटन को प्रैस करेंगे तो हम इस रीबन को इसली हाइड कर सकते हैं और अन हाइड कर सकते हैं यहां से Ctrl F1 बटन को प्रेस करके अगली जो कमाड़ हमारी Ctrl F2 तो Ctrl F2 जैसे हम प्रेस करते हैं कीबोड से हमार पास देखे यहां पर Print की कमाड़ निकल कर आती है यानि कि Excel पर हम किसी भी फाइल को Print आउट देना चाहते हैं तो Direct यहां पर हम Ctrl के साथ में F2 प्रेस करेंगे तो हम Direct प्रेंट की कमाड़ यहां से दे सकते हैं यहां से वापस निकलने के लिए हमें कीबोड से स्कैब बटन प्रेस करना हुगा या फिर हम इस एरो पर भी क्लिक कर सकते हैं अब दोस्तों यहां पर एगली कमाड़ हमारी आपके साथ में F3 बटन जैसे हम Ctrl के साथ में F3 प्रेस करते हैं तो हमारे पास यहां पर देखिए नई मेनेजर का ओप्षन खुल कर आएगा यह नई मेनेजर ओप्षन जो हमें यहां पर फॉर्मलास टैप में यहां मिलता है देखिए इस ओप्षन के लिए पूरी पूरी एक वीडियो बनाएंगे क्योंकि यह ओप्षन इस वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा तो दोस्तों आगे चलते हैं नेक्स जो हमारे पास ओटकट की है Ctrl F6 तो अगर हमने अपने कंपीटर पर एक से ज्यादा एक्सल की वर्कूप ओपन की हुई है तो Ctrl के साथ में F6 बटन से हम एक वर्कूप से दूसरी वर्कूप पर स्विच कर सकते हैं इस तरह से अगरी जो कमांड मिलती है हमें वह हमारी Ctrl F9 Keyboard से जैसे हम Ctrl F9 प्रेस करते हैं तो देखिए हम अपनी current वर्कूप को minimize कर सकते हैं और उसको वापस से restore करना है तो keyboard से alt के साथ में tap button प्रेस करेंगे तो इस तरह से हम इसको restore कर सकते हैं यानि कि Ctrl F9 प्रेस करते हम अपनी current वर्कूप को minimize कर सकते हैं जो भी हमारी पास workbook है उसको हम इस तरह से minimize कर सकते हैं और alt tab के साथ में हम उस workbook को वापस से restore कर सकते हैं इस तरह से अगली जो command मिलती है हमें हो है Ctrl F10 Ctrl F10 से हम अपनी current workbook को इस तरह से थोड़ी सी मतलब जो छोटी करते हैं डिस्प्ले पर इसे restore भी कर सकते हैं और वापस से इसको maximize कर सकते हैं इस तरह से नेक्स जो हमारे पास command है Ctrl प्लस Space बटन दोस्तों यहां पर जिस भी कॉलम में हमने cursor अपना क्लिक किया हुआ है Ctrl के साथ में जैसे ही हम Space बटन प्रैस करते हैं वह पूरा का पूरा कॉलम हमारा एक बार में ही select हो जाता है Ctrl Space बटन इस तरह से हम पूरे कॉलम को एक बार में ही select कर सकते हैं इसी तरह से अगर हम पूरी row select करना चाहते हैं तो shift के साथ में Space बटन प्रैस करेंगे तो पूरी row हमारी select हो जागी इस तरह से अगली जो command मिल जाती है हमें यहाँ पर control right arrow, left arrow, up arrow and down arrow दोस्तों control के साथ में हम इन सभी arrows को use करते हैं तो direct हम अपनी file के last में या फिर starting में आ सकते हैं कि यह जो हमारी sheet है इस पर हम अगर control के साथ में down arrow प्रैस करते हैं तो sheet के last row पर हम पहुंच जाएंगे यहाँ पर control down arrow से इस तरह से तो इस तरह से आप देख भी सकते हों कि आपकी जो एक sheet पर कितनी total row हैं यहाँ पर देखिए 10,48,576 total row होती है हमारी एक एक्सल की sheet पर यहाँ से में वापस उपर जाना है तो control के साथ में up arrow इसी तरह से अगर हमें right में यानि की column देखने हैं लाश्ट में कितने कहां तक हमारे column होते हैं तो control के साथ में right arrow प्रैस करेंगे तो इस तरह से हमें कॉलम के last में आ सकते हैं और यहाँ से वापस स्टार्टिंग में जाने के लिए control के साथ में left arrow इस तरह से तो इसके साथ मैं आपको एक command और बताईता हूं यहाँ पर देखिए आपको जानना है कि आपकी एक sheet पर कितनी row और कितने total column है तो आपको आपकी एक्सल की sheet पर यहाँ पर देखिए चोटा से arrow दिया हुआ है simple आपको mouse को click को यहाँ पर press करके रखना है तो देखिए यहाँ पर आपको दिखाएगा यहाँ पर मैं इसको दुछा सा बड़ा कर देता हूं इस तरह से तो देखिए आपको simple आपको दिखाएगा कि आपकी sheet प कमान मिल जाती है वो है control home दोस्तों हम excel की sheet में कहीं पर भी work कर रहे हैं और हमें direct यहाँ से starting में अपनी excel workbook के starting में यानिकी first row first column पर पहुंचना है तो simple हम keyboard से control home button प्रेस करेंगे तो सीधे हम अपनी sheet पर starting में पहुंच जाएंगे जहां से भी हमारी sheet यानिकी first column और first row start होती है next जो हमारे पास command है वो है control end button तो दोस्तों हम यहाँ पर फाइल में work कर रहे हैं और यहां से हम अपनी sheet के यानिकी यहाँ पर हमने last work किया हुआ है वहाँ जाना चाहते हैं तो control end button प्रेस करते ही अपनी sheet के last जहां पर हमने work खतम किया हुगा वहाँ पर हम पहुंच जाएंगे इस तरह से अब दोस्तों Excel में control के साथ में plus button से command चलाने के लिए हमने यहाँ पर एक छोटा सा data create किया है और अब हम यहाँ पर अपने cursor को क्लिक करके keyboard से control plus button प्रेस करेंगे तो देखिए हमारे पास यहाँ पर यह एक छोटा सा dialogue box आता है जिसकी help से हम यहाँ पर एक cell या फिर एक पूरी पूरी रो या फिर पूरा पूरा एक column यहाँ पर add कर सकते हैं सबोच को यहाँ पर आपको पूरी पूरी रो एड़ करनी है तो simple या तो आप mouse से click कर सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर देखिए जो आपका entire row लिखा हुआ है इसमें R के नीचे एक छोट आटी के आजागा और enter करते ही यह option चल जागा यानि कि पूरी रो आपके पास एक add हो जाएगी यहाँ पर अभी हम फिर से एक बार यहाँ पर control प्लस बटन प्रेस करते हैं अब हमें यहाँ पर देखिए column add करना है तो column के लिए हमें यहाँ पर c press करना होगा और फिर keyboard से enter कर गया तो दोस्तों अभी जो हमने यहाँ पर command चलाई है वो हमने control प्लस बटन से चलाई है अब यहाँ पर control minus को जब हम use करेंगे तो जो हमने column और row को add गया है वो हम यहाँ से delete भी कर सकते हैं यानि कि कोई भी column या कोई भी row हम यहाँ से delete कर सकते हैं control minus button press किया आप देखिए यहाँ पर option आ गया है delete के लिए तो कोई भी row column या cell आपको delete करने हैं तो simple आपको tap पर click करना अशपर और enter करना है तो देखिए आपके पूरी पूरी रोडिलेट हो गई फिर से मैंने आप control minus press किया और आपके हमें column delete करना है तो column delete करना है तो c press किया and enter किया तो देखिए पू control plus and control minus से column और row add कर सकते हैं और delete भी कर सकते हैं अब दोस्तों अगली जो हमारी दो short command बची हुई है यह पर वो है control के साथ में column and control के साथ में semicolon button दोस्तों जैसा कि आखको पता है keyboard पर यह दोनों ही symbol एक ही button पर दिये होते हैं तो एक सिम्बल हमें press करना होता है तो वो हम without shift shift बटन के साथ में चलेगी और यह हमारी कमांड जो चलेगी वो without shift चलेगी तो अब देखिए दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर control के साथ मैं semi colon button को press करते हैं तो हमारे पास देखिए यहाँ पर आज की current date यहाँ पर निकल कर आएगी इस तरह से control semi colon button प्रेस करते साथी इस तरह से और यहीं पर अगर हम control shift colon को press करते हैं जैनने इसी button हम फिर से press करते हैं तो हमारे पास current time निकल कर आएगा यानि कि अभी जो हमारा current time चल रहा है वो यहाँ पर निकल कर आएगा ctrl shift colon button colon button press करके तो दोस्तों ये थी हमारी control के साथ में सभी short command दोस्तों वीडियो को प्रशन दाईती है वीडियो को like करें share करें चैनल को subscribe करें इसी तरह की computer courses से related video ठेकते रहने के लिए thank you, thank you very much